आज हम आपका हिंदी साहित्य में आपका खानपान की बदलती तस्वीर का भागतों में आपको पढ़ा रही हूं हाना उससे पहले आपको इसका मैंने आपको पार्ट पढ़ाया था हाना इसका जो सार है मैं आपको समझा देती हूं तो प्रसुत जो पार्ट है इसमें खानप तो हमारी खानपान उससे भी परभावित हो रहा है मतलब हमारी जो खानपान की चीजे जो बदल दी जो पहले थी वह आप काफी बदलाव आ गया आपन जैसे दक्षिन भारत के ली डोसा सांबर रसम उतर भारत के सहरुक में असानी से मिल जाते हैं हमारे राज्यों में आसान आपका साग आप कहीं भी चले जाओ आप साउत में चले जाओ या नौर्ट में चले जाओ आपको यह सब चीजे आराम से बिल जाएंगी हैं कि आपको के वहां का वेंजन निखाने को अपना वेंजन आप खाना चाहते हैं तो वह सारे वेंजन आपको आपर अपलब दी पि गुज्राती धोकला हो गया वो केवल अब गुज्रात तक निसी मीत्रा गया बल्कि आपके सभी राज्यों में आसानी साथ के घरों में आपकी मम्मी वगएरा सब बनाती होंगी बंगाल की जो मिठाई है पहले उस मिठाई को खईदने के लिए आपको इस पेसर बंगाल नही बताया था फिरो इस ने इंब ही कहा था मिनने आपको कि नई पीडी का है परभणती सस्कीर्ती के का ही परभाव है कि हमारे जो सहाभी ठीकानों मतलब जो बड़े-бड़े तो हुआ था मैंने आपको बताया था कौन हो है आपकी यूआपेडी हुई है जो यूआपेडी जो हमारे है वो अस्थानी वेंजन न दिया मैं आपसे पूछूंगी तो आपको उसके बारे में जानकारी नहीं होगी जितने भी आजकर के जो प्रचलन के जो वेंजन है फास् अब लोगों के पास इतनी फूरसत नहीं है हाँ कि आप आरामी जैसे कि घ्रैनिया होगी महिला ही होगी कि वो किसी लंबे प्रॉसेज में खाना बनाने की कोशिश करें हना वो उनको भी जले जल्डी साथा काम करना होता है यदि मैं मैं आंज बोला था मैंने आपको बताया अस्थानिय वेंजिन में कमी आने का कारण देशी वेंजिन को अपनाते जा रहे हैं, सबसे मेहन बात यह है, जो कि पकाने और पकाने में बनाने में सरल होते हैं, और हमारे जो सहरी जीवन हो गया, उसमें भागम भाग हो गई, फिर जो हमारी महंगाई की वज़े से भी, अस्थानिय वेंजिन को छोड़ते जा रहे हैं, मेवे के बेस्थानिय वेंजिन पकाने से पहले, आपको कई बार सोदना पड़ता है, यह आपको मेवे वाले कोई वेंजिन बनाने हो, तो उसको आपके पास इतने पैसे होने चाहिए, कि आप उनको खरीद के लाएं, उनको बना सके हैं, तो इन सब चीजों की वज़े से भी जो है हमारे अस्थानिय वेंजिन है, वो छूटते जा रहे हैं, उनको बनाना कम होता जा रहा है, फिर मैंने बिताया था आपको कि खानपान की सस्कीति का जो सकारात्मा पक्षे है, कि वो आज गिरेनी और कामकाजी महिला कोशिक दित्त से त्यार होने वाले वेंजिनों की हमें जानकारी होती है, नई पिडी के पास देश-विदेश के वेंजन जानने का उसर मिला है, इस सस्कीति समेराश्टे एक तक जलग भी मिलती है, खानपान से जोड़ी वी वस्तुएं जैसे बोली, बानी, भेज, भूश भी मिलती है इन के वर 15-17 होटलों के परचार के लिए नहीं छोड़ देना चाहिएं, बलकि अपने घरों में भी अपने बच्चों को भी, बच्चों को भी इसकी जानकारी होने चाहिए, ना, टो उनोंने कहा कि इन वैंजनों का जो हमेरे घरों से बाजारों से गाएब हो हमाले क्या है दुर्भागे की बात है मैंने तापको बताया था हना जैसे कि आपकी कचोरिया हो गए जले भी हो गए समोसे हो गए हना अब वो मतलब अतनी आसानी से नहीं मिलते जो स्वाद पहले हुआ करता था वो स्वाद अब नहीं हुआ करता है हना और हाली में जो उत्तर वंजनों को छोड़ दिया है और स्वाध तथा स्वास्ति के अनुकुल अनिक चीजे जो है पस्टिम की नकल करने लगे हैं हना यह चीज़ों हो गई थी हमारी फिर मिश्रित सस्कीर्थी में कई बार चीजों का जो स्वाध हैं वो नहीं ले पाते हैं हना यह विवित्ता सस्क करते हैं हमें चुकने का चुन्ने का जो अफसर देती हैं पर उन्ति वीप्रीत प्रकृति वाले वेंचन एक साथ परोस्कार भी हम उसका लाब नहीं उठा सकते हैं हना विक्षित होती स्थी मिश्रित सस्कीर्थी की को तरह से हम जास्ते हमें पर रखते हैं रहना चाहिए कि कितना स्ब्धार्थ ने में आपको पड़ा दिया था अब हम आपके अफ्यास प्रश्ण करेंगे सब्से पहले हम सब्दार्थ कर'Tेया कि तो पहले सब्दार्थ में आपका है स liberty さ कुट चैश्डर्थ का मतलब पता है किसी पिर तीसरा था इसमें आपका अजनभी अजनभी क्या होता है अजान भी होता है हाँ आप परिचीत भी होता है मैं आप परिचीत लिखनी हूं करके परिचीत थीके फिर आपका फूर्द था इसमें विझ्यापीद डिज्यापीद करते लाता है विज्यापन निज्जापन के ठीकाण हुआ is होँआ है एफिर आपका आता है सहाबी ठीकानों लोगों के घर किके फिर्सिक्स में था आपका इसमें लेगे हम लोग जटिल ले लेते हैं आपका जटिल आएगा जटिल का मतलब बता है मुश्किल फिर अपका असमें साथ 2 साथ दिया दूसाथ दिया का मतबता है कठीन परिश्रम वाला कठीन परिश्रम वाला फिर आपका इसमें आता है वन्चित रहना वन्चित करना करना मिंस ले लेन फिर आता है आपका मिस्रित मिस्रित का मतलब दो मिला जुला आपका दस में आएका मिस्रित के बाद आया आपका निकालेश निकालेश मनें सुध निकालेश के बाद आपका इसमें आएका पुनरता का इसका इसका अबता है फिर एस से बढ़ाना इसाज है त्पीर बारा है इसमें आपका दुर्भाग्या तुर्भाग्या तुर्भाग्या का मतलब है आपका बदकिसम्त हैं ना थी आज प्रचार आर्थ प्रचार आर्थ का मतलता है प्रचार करना हो प्रचार के लिए आप के लिए ठीक है अधिन क्राथ 14 है आपका दुर्गती दुर्गती होना होना बुरी हालत होना बुरी हालत होना फिर आपका इसमें आता है प्रिती भोज प्रिती भोज मिन्स दावत तो यह आपके इसमें सब्दात थे अब हम प्रचन उत्तर करेंगे खान पान की मिस्री सस्कीर्टी में से लेखक का क्या मतलब है अपने घर के उधारन को देकर आपका इसकी व्याख्या करनी थी इसका आंसर में नहीं हापी लिखा है खान पान की मिस्री सस्कीर्टी से लेखक का मतलब है देशी विदेशी वेंजनों का मेल जोर अर्था अस्थानिय वेंजनों और पढ़न का महत्वर अरखते वे देश के अन्य भागों के पक्वानों तथा विदेशी वेंचनों वा पक्वानों को अपणाना इस से मध्यम वर्गिये लोगों के भोजन में विवित्ता दिखाई पढने लगी है मेरे अपने ही फिर उन्होंने दूसरा कुशन पूछा था उन्होंने कि अपने घर के उधारन देखर आपको इसके व्याख्या करनी थी आप अपने इसाब से भी लिख सकते हैं इसको मेरे अपने ही घर में कुछ दिन पहले तक हम लोग क्या करते थे अपने जो घर में हमें उत्तर भारती जो भूजन होता है मेरे घरों में दाल, लोटी, चावल, साग, पूरी यह खाया जाती थी हाना लेकिन कभी-कभी इसके साथ साथ आपका इडली, डोसा, वड़ा भी खाया जाता है हाना और समय की कमी को देखते हुए कभी-कभी फास्ट क्यों है इसका अंसर जो था खानपाद में बजलाओ के निमनीखित फाइदें हैं जैसे कि किसी छेत्र के पकवान या वेंजन वेंजन को उस छेत्र के बाहर के लोगों ने लोगों ने अपनाया हाना फीस में दूसरा पॉइंट है इसका हाना चेत्र विशेश के आपके चेत्र विशेश के विशेश पकवानों विशेश पकवानों का स्वाद लेने के लिए उस छेत्र में जाना आवशक नहीं है ठीक है फिर आपका थर्ड पॉइंट है इसमें हाना खाने ख्लाने में विविद्धा विविद्धा आई है फिर आपका इसमें फॉर्थ है आपका महिला तथा घरेणियों को नए वेंजन पक्वार्म की विधिया अपलब्द हो गई है महिलाओं को नए वेंजन तथा पक्वान बनाने की विधिया अपलब्द है विधिया अपलब्द हो गई है अपलब्द हो गई है आपने देखाओगा क्या और आजका अपनी मम्मी है जो यूटूब के द्वारा मत्य हमसे नएने पक्वान आपको बना कर खिलाया करती होंगी है यह चीज़ के वज़े से हो हां आपके जो घ्रेनी है नएने डिसीज तो फिनिश्मेंट फॉर्फिफ्ट पाइंट है हम अन्य सस्कृति की हम अन्य सस्कृति की बोली बानी भाशा भुषा भुषा से भी परिचीत होते हैं से भी परिचीत होते हैं है न है यह집ा इन कहा कि आपको इद्दी भारत अरा न्य स्याद आ जाएगा हida हना. कुछ explains वे होते हैं जिनको आप अदम से उनके नामों के दारा माँ की वेज भूशा के दारा भी आप ऊंको पहचान सकते हैं पिर राश्ट्य एक्ताय भी प्रबल हुई है राश्ट्य एक्ता की भावना प्रबल होई है प्रबल होती है ठाऊथी है ना होती है फिर दूसा सब्सक्रार्व की प्छलेख करां जो चिंती थैं सब्र भी हम चिंतित है चिंतित है पहला है इसमें पॉइंट दिखेंगे अस्थानिय अस्थानिय वेंजन वेंजन तथा पक्वान घटकर घटकर कुछ ही कुछ ही चीजों तक सिमीत होते जा रहे हैं अधे जा रहे हैं इसमें नई पीड़ी इन अस्थानिय वेंजन वेंजन पक्वानों को भूलती जारी है ना नई पीड़ी इन अस्थानिय पक्वानों को अस्थानिय पक्वानों को भूलती जा रहे हैं बोलती जा रही है ठीक है फिर आपका इसमें जो थर्ड पॉइंट है इसका अस्थानिय वेंजन अस्थानिय वेंजन तथा पक्वान केवल केवल पांस इतारा पांस इतारा होटलों के परचार के परचार की वस्तु वस्तु बन कर रह गए हैं कि आपको खांटिस खानी अस्थानिय वेंजन की तो आपको कहां मिलेंगे आपके जो पांस इतारा होटल है वहाँ पर खानी को मिलेंगे और जो आपके अस्थानिय जो है अस्थानिय वेंजन तथा वेंजन तथा पक्वान पक्वान बाजारों से गायब होते जा रहे हैं गायब होते जा रहे हैं तो यह आपका इसमें कोश्चन था फी दूसरा था इसमें परश नंबर उत्तर नंबर आपका तीसरा है कोश्चन खान्बान के मामले में अस्थानिताका क्या अर्थ है किसी चेत्र या अस्थान विशेश पर खाए खिलाए जाने वाले वेंजन तथा पक्वान यह वेंजन तथा पक्वान उस चेत्र की संस्कृति के प्रतिक भी होते हैं तिर भी होते हैं जैसे इडली डोसा बड़ा सांभर रसं दक्चीन भारत के अस्थानिया वेंजन हैं ठीके यह मैं आपको बतायता न अभी जब मैं बोली थी आपको की गुजात में बनूंगी की ढोकला तरदम से दिमाग में आपका गुजात आ जाएगा हैं तो यह जो है आपका यह आपको फास्ट फुट पे आपको उसके जो नुकसान और फाइदे हैं आपको उसके बारे में आपको लिखना है यह आपकी अक्टिविटी है धन्यवाद